हेलो यूट्यूब फैमिली, आज मैं आपको बताऊंगी परफेक्ट करेले की भुजिया कैसे बनाएँ। पहले मैंने कढ़ाई में ऑयल ऐड कर लिया है। अब मैं यहाँ पे भुजिया काट ली हूँ सारा। मेरा कढ़ाई का ऑयल भी गर्म हो गया है। अब मैं इसमें ऑनियन ऐड कर दूँगी। करेले की भुजिया में ऑनियन हमेशा ज़्यादा ले, मैंने यहाँ दो बड़े प्याज लिए हैं और इसमें दो तीन मिर्च भी मैंने ऐड कर दिया है। अब इसे अच्छे से फ्राई कर लें। फिर आप पहले हमेशा करेला ऐड करें। आलू और करेले को एक साथ कभी मिक्स ना करें, नहीं तो इससे आपका भुजिया सही से नहीं बनेगा। हमेशा पहले करेला ऐड करें। मैंने जो करेला ऐड किया, काटा था उसे ऐड कर दिया। फिर इसे अच्छे से लाल होने तक इसे फ्राई करें। इसे अभी ढकना नहीं है। मीडियम फ्लेम में इसे पहले हल्का हल्का लाल करना है भुजिया को। आप थोड़े देर के लिए इसे ढक दें, फिर देखें। ये देखिए इसका हल्का हल्का इसका कलर चेंज हो गया है। अब इसे बिना ढके फ्राई करते रहेंगे। ये अब लाल हो गया है थोड़ा सा। अब इसमें आलू ऐड करेंगे हम। आलू पहले ऐड नहीं करना, जब भी आप भुजिया बनाना तो करेला पहले ऐड करना, नहीं तो ऐसे होता है कि आलू गल जाता है और करेला कच्चा ही रह जाता है। इससे हमारी भुजिया परफेक्ट नहीं बन पाती। अब हम लोग इसको ढक देंगे और अपना फ्लेम हमेशा मीडियम रखें, लो नहीं रखें। इसे बीच बीच में से चलाते रहेंगे, इसे चेक करते रहेंगे। मैंने इसमें अभी हल्दी और नमक नहीं डाला है। जब तक ये पूरे अच्छी तरह से लाल ना हो जाए तब तक इसमें मसाले ऐड ना करें। अब मैं इसमें सिर्फ हल्दी ऐड करूँगी। मैंने यहाँ पे एक चम्मच हल्दी ऐड किया है। फिर उसे अच्छे से मिक्स करके चला लेंगे। नमक अभी नहीं डालेंगे, जब आपकी भुजिया पूरी अच्छी तरह से लाल हो जाएगी नमक तभी डालना है। पहले डाल देने से कि भुजिया गल जाएगी लेकिन लाल नहीं हो पाती है बहुत बार। अब इसे हम ढक ढक के अच्छे से पका लेंगे। ये देखिए हमारी भुजिया कितनी अच्छी कलर हो गया है इसका, और करेला भी अच्छे से लाल हो गया है। देख सकते हैं आप भुजिया देखने में कितना अच्छा लग रहा है और कितने अच्छे से पक गया है। अब इसमें हम नमक ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने दो दो चम्मच नमक ऐड किया है छोटे चम्मच से। फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे अच्छे से चलाएंगे। फिर इसे थोड़े देर के लिए ढक देंगे। थोड़े देर ढक के इसे फिर से पकाएंगे। ये देखिए थोड़े देर बाद हमारा भुजिया रेडी हो गया बनके, कितना अच्छा बना है। ये अब खाने के लिए रेडी हो गया। इसे आप गरम चावल के संग या गर्मा गर्म पराठे के संग खाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है।